मित्रों, यह कहानी काफी डरावनी है, कृपया कमजोर दिल वाले इस कहानी को ना देखें, वही देखें जिसका दिल काफी मजबूत है। सस्पेंस से भरी हुई भूत, प्रेत, पिचास, किचन, डायन ऐसी खौफनाक कहानी सनसनी को चीरती हुई आपके सामने पेश है प्रेम की बेमिसाल कहानी, चुड़ैल की एक ऐसी दास्तां जो सिर्फ हमारे चैनल पर है। सच्ची घटना पर आधारित कहानी। हमारे चैनल को आप जरूर से सब्सक्राइब करें और लाल वाला बटन दबाएं, फ्री हैं, पैसे नहीं लगते हैं, और वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा। आइए कहानी सुनते हैं एकदम फ्रेश और नई। सुरेश अपनी पत्नी से बहुत प्रेम करता था। वो अपनी पत्नी पे जान छिड़कता था, उसकी सारी इच्छाएं पूरी करता था। नई नई शादी जो हुई थी सुरेश की, सात महीने की उसकी पत्नी गर्भवती थी। सुरेश के घर के पीछे एक बहुत पुराना बड़ का पेड़ था। सुरेश की पत्नी आंगन में खाना बनाया करती थी। परिवार में बहुत कम सदस्य थे। गांव घर के बगल में बहुत सारे पेड़ थे और पेड़ के आजू बाजू में बहुत सारी डरावनी आवाजें सुनाई दिया करती थी, झुंगोर की या कई सारी ऐसी आवाजें सुनाई दिया करती थी। परंतु सुरेश बहुत मजबूत दिल का आदमी था। वो वहां बहुत मजे से रहता था, अपनी पत्नी के साथ बहुत अच्छा जीवन गुजार रहा था। उसकी पत्नी भी उसे बहुत प्रेम करती थी। एक दिन उसकी पत्नी आंगन में बैठकर खाना बना रही थी कि आंगन में एकाएक बहुत ऐसी बदबू, ऐसी बदबू जहां आप नाक नहीं दे सकते थे, इतनी खराब गंध और किसी मनुष्य की जलने की बदबू आ रही थी, जैसे लग रहा था कि किसी को जलाया जा रहा है। इतनी खराब बदबू, नाक नहीं दे सकते, ऐसी बदबू गंध पूरे घर में फैल गई। सुरेश की पत्नी को बर्दाश्त नहीं हो रहा था। वह घर आंगन से उठ के घर में चली गई। फिर धीरे धीरे बदबू खत्म हो गई, लेकिन अब हर दिन बदबू फैल जाया करती थी। हर दिन बदबू धीरे धीरे गंध पूरे घर में फैलने लग गया। कई सड़ी हुई जली हुई बदबू आती थी, जैसे लग रहा था किसी को यहां जलाया जा रहा है, किसी मनुष्य को आग में जलाया जा रहा था। और आप अगर शमशान घाट गए हैं तो वहां देखे होंगे कि कैसे जलने की बदबू आती है।
इसी प्रकार बदबू आती थी और पायल की छन छन की आवाज सुनाई देती थी। कभी बच्चे की रोने की आवाज सुनाई देती थी, तो कभी ऐसा लगता था कि सुरेश की पत्नी के कान में कोई औरत फुसफुसा रही है धीरे से। वो डर जाती थी, चौंकती थी। उसने सुरेश को बताया कि मेरे साथ ऐसी ऐसी घटनाएं घट रही है। सुरेश ने इसे मन का वहम बताकर टाल दिया और अपने काम पर चला गया। सुरेश की पत्नी फिर अपने काम में लग गई, लेकिन घटनाएं बढ़ती गई। ऐसी घटना बढ़ गई कि रात में वह चौंक कर उठ जाया करती थी और एक निश्चित समय पर उसकी आंख खुल जाया करती थी। गर्भवती औरत को घर से बाहर नहीं जाना चाहिए रात के समय में। वह शुद्ध हवा खाने के लिए घर के आंगन में चली गई। देखती क्या है, उस पेड़ पर एक औरत पैर लटकाकर उसी की तरफ देख रही है और कुछ फुसफुसाने की आवाज उसके कान में सुनाई दी। वह गिरकर वहां बेहोश हो गई। बेहोश हो गई। सुबह सुरेश को पता चला उसकी पत्नी आंगन में गिरी हुई है। उठाकर सुरेश उसे बेड पर लिटा दिया, पानी के छींटे मारे। सुरेश की पत्नी ने जब आंख खोला तो ये तो सुरेश की पत्नी थी ही नहीं, यह तो पूरी बदल चुकी थी। इसकी आंखें लाल, ओंठ काले पड़ चुके थे, चेहरे बहुत डरावने हो चुके थे, सूख गए थे। ऐसा लग रहा था जैसे शरीर में कोई खून ही नहीं। और एक तो गर्भवती थी, बहुत सारे लोग आ चुके थे, आंगन में जमा हो चुके थे, डर गए थे सब लोग। सुरेश भी डर गया कि आखिर क्या हो गया मेरी पत्नी को। एक तो गर्भवती है, अगर कुछ हो जाता है तो लेने के देने पर जाएंगे। कई लोगों ने कई तरह की सलाह देने प्रारंभ कर दी, परंतु कुछ लोगों ने कहा कि इसे कई ऐसी घटनाएं घट रही थी इसके साथ, तो इसे किसी तांत्रिक को दिखा देना चाहिए। मरता क्या नहीं करता, सुरेश दौड़ते दौड़ते तांत्रिक के पास गया और तांत्रिक को बुला लाया। तांत्रिक ने सुरेश की पत्नी के बाल बांधे, उसके शरीर पर गंगाजल छिड़का और मंत्र पढ़ना प्रारंभ कर दिया। साथ ही एक आग का गोला जला लिया गोईठे पे और उसने सुरेश की पत्नी के हाथ पर रख दिया। आग रखने के साथ ही सुरेश की पत्नी जोर से चिल्लाई और रोने लगी, कराहने लगी, चिल्लाने लगी। लेकिन तांत्रिक ने उसके बाल नहीं छोड़े और पूछने लगा, बता कौन है तू, कहां से आई, किस लिए आई, क्यों परेशान कर रही है इस बच्ची को? पर कोई जवाब नहीं। तांत्रिक ने छड़ी निकाली, दो तीन छड़ी सुरेश की पत्नी को मारा।
और फिर गंगा जल छिड़कने के बाद उसने पूछा, बता कौन है? मैं तुझे डब्बे में बंद कर दूंगा, तेरी आत्मा को जला दूंगा, बता कौन है तू? तब उसने सुरेश की तरफ इशारा करते हुए कहा, इसी से क्यों नहीं पूछ लेता? इसी से पूछ कौन हूं मैं, ये खुद जानता है, ये बताएगा कि मैं कौन हूं। सब की नजरें सुरेश की तरफ। सुरेश हक्का बक्का। पूरी सुरेश की जीवन की कहानी उसके नजरों के सामने घूम गई। तांत्रिक ने अब सुरेश की तरफ कहना प्रारंभ किया, कौन है बता, तुम बताओ कौन है ये? सुरेश ने कहा, बहुत समय पहले मेरी शादी हो चुकी थी, परंतु मुझे मेरी पत्नी से कोई प्रेम नहीं था, क्योंकि शादी मेरी मर्जी के बगैर हुई थी। मेरे घर वाले ने जबरदस्ती मेरी शादी करवा दी थी, परंतु मैं इससे कोई रिलेशन नहीं रखना चाहता था, कोई रिश्ते नहीं रखना चाहता, इसलिए मैं इसके साथ सोता भी नहीं था। तीन चार साल बीतने के बाद भी जब इसके बच्चे नहीं हुए तो लोग ताना मारने लगे। मैं इसके पास नहीं जाता था, ना ही इसके साथ सोता था, ना इसके साथ रहता था। लोग ताना मारते थे या गुमसुम रहती थी। मैं इसे पसंद नहीं करता था, मैं इसे पीछा छुड़ाना चाहता था। मैंने एक रात इसे नींद की दवा दे दी और मड़ई में आग लगा दी और यह जलकर उसी में मर गई। लोग ने मुझ पर शक नहीं किया। मैंने लोगों को समझा बुझाकर इसे अपने बड़ के पेड़ के नीचे दफना दिया, ताकि मुझ पर कोई केस ना हो और मुझे कोई पुलिस ना ले जाए। अब बात खुल चुकी थी। सुरेश की पत्नी से शरीर से वह आत्मा निकल चुकी थी। सुरेश दोषी करार हो चुका था, अपनी पत्नी के सामने भी, गांव वालों के सामने भी। पुलिस आई, बड़ को खोदा गया, नीचे कंकाल मिली। यह कहानी सच्ची घटना पर आधारित थी। अगर आपके पास भी कोई कहानी है तो आप हमारे चैनल को भेज सकते हैं। अगर आपकी कहानी हमारे चैनल को पसंद आती है और वीडियो पसंद आती है तो हमारे चैनल की तरफ से आपको एक गिफ्ट इनाम के तौर पर दी जाएगी। वीडियो कैसे लगी कमेंट अवश्य करिएगा। अगर आपका कमेंट हमारे चैनल को पसंद आता है तो भी हमारे तरफ से एक गिफ्ट आपको इनाम के तौर पर दी जाएगी। नई वीडियो हर दिन अपलोड होती है और मित्रों से सब्सक्राइब करवाइए, इसे शेयर करिए, व्हाट्सएप पर शेयर करिए, फेसबुक पे शेयर करिए। तब तक के लिए हम चलते हैं। Thank you.